Hi hello dear brothers and sister, आज मैं आप लोगों को जो भी झारखंड पॉलिटेक्निक से civil engineering में डिप्लोमा कर रहे हैं उनके syllabus के बारे में बताऊंगा और उसमें क्या इम्पोर्टेंट है और क्या नहीं और कैसे आपको करना है। तो आज तक आप ये सभी सब्जेक्ट्स हैं आपके, industrial engineering and management, design of steel structure, estimating and costing, contracts and account और एक इलेक्टिव पेपर है। तो जितने भी पेपर हैं, आप जब भी डिप्लोमा करोगे तो आप एज ए जे ई काम करोगे या फिर एज ए site engineer, ठीक है। तो आप जब अपने फील्ड में जाओगे तो आज तक आपने करीब बारह या पंद्रह पेपर पढ़े होंगे, तो वो सभी पेपर को छोड़ करके आप किसी भी विभाग में जाओ, गवर्नमेंट में जाओ, प्राइवेट में जाओ या फिर कहीं भी, अगर आप एज ए civil engineer काम करना चाहते हो तो आपको जो है ये जो पेपर है estimating and costing most important है। इसके बिना, इसके जानकारी के बिना आपका कुछ भी काम नहीं हो सकता है। और अगर आप इसमें आपकी इसमें अच्छे खासे पकड़ होती है तो आपको फील्ड में, ऑफिस में बहुत इज्जत भी मिलेगी कि हाँ बहुत जानकार आदमी है, सब कुछ अच्छे से कर लेते हैं। इसमें क्या होता है एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग में कि जो भी मैप है, प्लान, एलिवेशन, सेक्शन किसी भी स्ट्रक्चर का, उसको देख करके आपको एस्टिमेटिंग करना होता है। मतलब कि उसमें कितने नंबर ऑफ आइटम्स हैं, अर्थवर्क क्या है, प्लास्टर कितना है, फिर आर सी सी कितना है, उसके बाद जितने भी वर्क्स हैं वो सभी को आपको निकालना होगा कि उसमें प्लास्टर कितना अमाउंट में लगेगा, ब्रिक वर्क में ईंट कितना अमाउंट में लगेगा, सीमेंट कितना लगेगा, रॉड कितना लगेगा, उसके बाद फिर उसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या होगा। ये सब आपको उस स्ट्रक्चर के प्लान से, एलिवेशन से और सेक्शन से आपको निकाल करके बताना होता है। उसके बाद वो एस्टिमेट जब सैंक्शन हो जाएगा, उसको जब एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल मिल जाएगा, फिर टेक्निकल सैंक्शन मिल जाएगा चीफ इंजीनियर से, जैसा जिस तरह का एस्टिमेट होगा, कम बजट का होता है तो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर से ही मतलब सैंक्शन हो जाता है, ज़्यादा बजट का रहता है तो chief engineer, engineer in chief से पास होता है। पास होने के बाद site engineer को ही, that means J E को ही, है ना, आपको उस एस्टिमेट और उस प्लान के अकॉर्डिंग आपको जो है ज़मीन पे उस काम को इम्प्लीमेंट करना होगा। जो भी वहाँ पे लेबर लगे हैं, मेसन्स लगे हैं, मिस्त्री लगे हैं, सुपरवाइज़र है, वो सभी को, उन सभी को आपको डायरेक्ट करना होगा कि किस तरह से जो है उसे बनाया जाए। ठीक है, तो एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग ही है जिसको लेकर के आप डिप्लोमा करने के बाद आगे जो है अपना अपना एम्प्लॉयमेंट फाइंड कर सकते हो इन अ private sector में भी। आपको अगर इसमें अच्छी खासी पकड़ है तो आप कहीं भी काम कर सकते हो। और इसके साथ मैं एक और बात बताना चाहूँगा कि अब जो है प्लान, सेक्शन, एलिवेशन जो है अब प्लेन पेपर पे, सादे कागज़ पे जो है वो जो सीट होता है उस पर लगभग नहीं बनता है, एलिमिनेट हो गया। उसके लिए जो है ऑटोकैड है, ऑटोकैड में ही सारे प्लान, एलिवेशन और सेक्शन बनते हैं। और आपको हैंड रिटन एस्टिमेट्स नहीं होता है, उसके लिए आप प्रैक्टिस करो। अगर आप एक्सेल जानते हो तो वो जो अब्स्ट्रैक्ट बनता है तो उस अब्स्ट्रैक्ट को आप एक्सेल में बनाने का कोशिश करो। अगर आपको ये दो चीज़ आती है, आप कहीं भी जाते हो तो आपको private sector में तो आपको यही दो चीज़ पूछेगा कि आपको ऑटोकैड आती है या नहीं, या फिर एक्सेल में आप एस्टिमेट कर पाओगे कि नहीं। आपको हाँ बहुत कुछ आप जानते हो लेकिन आपको एक्सेल में एस्टिमेट बनाना नहीं आता है, तो आपको वहाँ पे कोई वैल्यू आज के समय में नहीं है। तो आप जब एस्टिमेट बनाते हो तो अपने कॉपी में अच्छे से बना लो और उसको जो है एक्सेल में भी ट्राई करो। मैं अब मैं आपको जो एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग में जो आपका syllabus में है मैं उसको बता देता हूँ कि आपको किस तरह से और कैसे पढ़ना है। डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर है, ये सब जब आप बीटेक करोगे तो स्ट्रक्चर आपको पढ़ना पड़ेगा, और जब डिज़ाइन सेक्टर में जाओगे तो, लेकिन ज़्यादातर जो है बहुत सारे लोग site as a site engineer he work करते हैं, गवर्नमेंट में हो चाहे कहीं भी, और सभी को एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग जानना होता है। ठीक है, ये एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग है जिसका आपका कोर्स कोड है C I B six zero five, full marks eighty plus twenty के हैं, बीस इंटरनल और एट्टी मार्क्स के एक्सटर्नल होंगे। ठीक है, और इसमें जितने भी चैप्टर हैं मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, शॉर्ट में बताना चाहूँगा। करीब छः सात चैप्टर हैं, उसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर है जिसको आपको करना ही करना है और जिसके करने के बाद जो बाकी जो बचे चैप्टर्स हैं वो अपने आप हो जाएंगे, तो वो जो चैप्टर है आपका वो है Detailed estmt, detailed estimate जो कि सोलह घंटे का इसमें दिखाया जा रहा है, तो उसका एक एक चीज़ जो है आपको अच्छे से कर लेना है। शुरुआत में जो है डिटेल्ड estmt ये सब डिफिनेशंस है, है ना, तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे आपको जहाँ से आपको अच्छे से एकदम बनाना है कॉपी में, उसको एक्सेल में भी बना करके दिखाना है, वो है आपका ये देखिए यहाँ से detailed estimate of various items load bearing structure by long wall and short wall centre line method. यानी कि एक लोड बियरिंग स्ट्रक्चर कहने का मतलब कि जिसकी दीवार जो होती है ऐसी होती है कि उस पर जितना भी लोड आता है वो खुद दीवार ही लेता है, उसमें पिलर वगैरह नहीं होता है। तो ऐसे स्ट्रक्चर का आपको डिटेल estmt बनाना है एक लॉन्ग वॉल और शॉर्ट वॉल मेथड से, जिसे इंडिविजुअल मेथड भी कहते हैं, और सेंटर लाइन मेथड से। पहला एक सिंगल रूम के लिए, दूसरा दो रूम बरामदा के साथ, उसका estmt करना है आपको। फिर रेसिडेंशियल बिल्डिंग, ठीक है। उसके बाद एक estmt बनाना है आपको डबल स्टोरेड बिल्डिंग, ठीक है, डबल स्टोरेड रेसिडेंशियल बिल्डिंग, यानी कि दो तल्ले बिल्डिंग का आपको estmt करना है सीढ़ी के साथ विद स्टेयरकेस। उसके बाद आपको इंक्लाइंड रूफ का estmt करना है, king post and queen post truss, ठीक है, जो ढलान छत होती है उसका आपको estmt करना है। आ, वो टिम्बर का भी हो सकता है या फिर स्टील का भी हो सकता है, दोनों का अलग अलग रहता है, ठीक है। Inclined timber roof, inclined steel roof. Detail estimate of framed structure building by centre line method. अब देखिए जो पिलर पे यानी कि चारों तरफ कॉलम होता है और उस पर उसके वाल जो है जस्ट एज अ कर्टन की तरह दिया हुआ रहता है, पर्दे की तरह, सारा लोड जो है पिलर होता है, पिलर बियर करता है। तो उस स्ट्रक्चर का भी आपको डिटेल estmt बनाना है, जिसमें स्लैब होता है, टी बीम होते हैं, कॉलम होते हैं, फाउंडेशन के साथ कॉलम का। फिर आपको क्या करना है, बार बेंडिंग शेड्यूल बनाना है, यानी कि जो आपका फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है उसमें जो कॉलम है, स्लैब है, है ना, तो उसमें आप क्या यूज करोगे, एज ए रेनफोर्समेंट आप बार यूज करोगे। तो बार यूज करोगे तो वहाँ उसको जो है कॉलम में अगर आप बार यूज़ कर रहे हो तो कॉलम का अलग बार बेंडिंग शेड्यूल बनेगा, स्लैब का अलग बार बेंडिंग शेड्यूल बनेगा। और वो भी अगर कॉलम अलग अलग मेजर के हैं, अलग अलग डायमेंशन के हैं, तो सभी का अलग अलग बनेगा। उसके हाइट अगर अलग अलग है तो उसका अलग बनेगा, ग्राउंड फ्लोर का अलग बनेगा, है ना। उसके बाद आप जाते हो फर्स्ट फ्लोर पे तो उसका अलग रहता है, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो तो उसका जो बार होता है उसका साइज थोड़ा कम दिया जाता है, नीचे का जो बार होता है वो ज़्यादा रहता है। तो कितना एम एम का बार है, कहाँ आपको जो है बेंड करना है, ठीक है। ये एक सीट बनाओगे और उसमें आप उसको दिखाओगे कितना दे स्लैब अगर आप बना रहे हो तो कहाँ से उसको एंकर किया गया है, है ना, कहाँ से बेंटअप किया गया है, जो मोड़ दिया जाता है पैंतालीस डिग्री पर, ठीक है, दीवार से कितनी दूरी पर उसे मोड़ा गया है, ठीक। ये सभी आपको एक सीट में आपको दिखाना होगा, बार का फिगर बना करके, और वो डिस्टेंस भी दिखाना होगा, और ऊपर में लिखना होगा ये कहाँ का रेनफोर्समेंट है। वो होता है bar bending schedule. Percentage of reinforcement for various structure member. तो ये छोटी सी चीज़ है, आप इसे खुद से समझ सकते हो। अब नेक्स्ट है आपका detailed estimate of roof culvert, pipe culvert, bridge with, ये देखिए कल्वर्ट जो पुलिया होता है, एक आर सी सी कल्वर्ट होता है, ठीक है। आप देखे होंगे civil engineering में हर एक चीज़ आपको लगभग जो है बाहर आप देखोगे तो सभी चीज़ दिख जाएगा। तो आप जब एस्टिमेट बनाओगे तो आप आसपास अपना एक नज़र दौड़ा करके देखो कि उस तरह का स्ट्रक्चर आपके सामने है कि नहीं, आप कभी देखे हो कि नहीं। उसको अगर ऐसा एज्यूम करके आप बनाओगे, देख करके सोच करके बनाओगे तो आपका एस्टिमेटिंग और भी अच्छा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो बस इसके बाद जो भी चैप्टर है वो बहुत ही आसान है, आप एक बार पढ़ोगे, सब थ्योरेटिकल है। इस इसमें आपने जितना भी पेपर पढ़ा आज तक उसमें एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग मस्ट है, और इसमें छः चैप्टर दिए हुए हैं, जिसमें थर्ड चैप्टर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही यूज होगा आपके ऑफिस में, private sector में, एज ए site engineer में, ठीक है। और इसके साथ आपको ऑटो कैड और एक्सेल में भी जो है हाथ साफ करना है ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक। और मैंने जो जो टॉपिक बताया, हाँ इसके लिए एक बुक है बी एन दत्ता, ठीक है, उसे आप फॉलो करो, बहुत ही अच्छी बुक है। उसको देख करके, एग्जाम्पल देख करके आप बनाओ। आपको ये ये syllabus में मैंने जो भी बताया वो सभी चीज़ आपको बी एन दत्ता के बुक में मिल जाएंगी। तो आशा करता हूँ कि आपको जो है बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डिप्लोमा के बाद आपको क्या करना है, और कुछ अगर करना है, किसी सेक्टर में जाना है, ठीक है, जॉब करना है तो आपको किस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपने जो भी पढ़ा आज तक बारह पंद्रह पेपर, उसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है अगर आप डिप्लोमा के बाद काम करना चाहते हो, जॉब करना चाहते हो तो। और उस इस इसमें जो आपके syllabus में छः चैप्टर दिए हुए हैं उसमें थर्ड चैप्टर थर्ड चैप्टर का शुरुआत का थ्योरी छोड़ करके जहाँ से आपको एस्टिमेटिंग बनाना है वहाँ से मैंने एक टिक कर रखा है, वो सभी जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। So thank you so much, have a nice day.